हे एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हरी mirch ke tipore ki recipe, जो एक राजस्थानी साइड डिश है और जिसके बिना राजस्थानी थाली को अधूरा माना जाता है। ये डिश मोटे वाले मिर्च जो होते हैं ना, उससे बनाई जाती है। तो मिर्च की सब्जी समझकर घबराना नहीं है, ये जो कम तीखा खाते हैं ना, वो भी इसे मज़े में बनाकर खा सकते हैं। ये होती ही इतनी स्वादिष्ट है। तो चलिए देखते हैं इसे बनाते कैसे हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है 250 ग्राम के करीब मोटे वाले मिर्च, जो कम तीखी होती है। मैंने इन्हें अच्छे से धोकर और कपड़े से पोंछकर आधे इंच के करीब छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, कुछ इस तरह से। अब कढ़ाई को गर्म कर ले और इसमें डालें 2 टेबलस्पून के करीब सरसों का तेल और इसे अच्छे से गर्म होने दें। तेल आप रिफाइंड भी यूज़ कर सकते हैं, पर सरसों के तेल में पकने से ये ज़्यादा अच्छी लगती है टेस्ट में। तो मैं तो आपको सजेस्ट करूँगी कि आप सरसों का तेल ही यूज़ करें इसके लिए। तेल अच्छे से गर्म हो गई है तो फ्लेम को मीडियम पे कर लेंगे और इसमें डालेंगे 1 टीस्पून खड़ा जीरा और इसे थोड़ा तड़कने देंगे। फिर इसमें डालेंगे कलौंजी। मैंने कलौंजी यहाँ आधा टीस्पून के करीब लिया है। ज़्यादा हमें कलौंजी यहाँ यूज़ नहीं करना है, क्योंकि अगर ज़्यादा आप कलौंजी यूज़ करते हैं तो सब्ज़ी का जो टेस्ट है वो थोड़ा कड़वा हो सकता है, तो इस बात का ध्यान ज़रूर दें। अब फ्लेम को लो पे कर ले और इसमें डालें एक चौथाई टीस्पून से थोड़ा कम हींग और इसे चला ले। और फिर तुरंत इसमें डालेंगे हरी मिर्च, जो मैंने लिया है 250 ग्राम के करीब। इसे हमें 4 से 5 मिनट के लिए बीच-बीच में चलाते हुए इसे भून लेना है। हमें मिर्च को मसाला डालने के पहले आधा ही पकाना है, क्योंकि मसाला डालने के बाद भी ये थोड़ी भुनती है और ये सब्ज़ी तभी अच्छी लगती है जब मिर्च थोड़ी क्रंची रहती है। 4 से 5 मिनट हो गए हैं इसे धीमी आंच में भुनते हुए। तो अब इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और साथ में डालेंगे आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर और आधा टीस्पून amchur पाउडर और मसाले को 1 मिनट के लिए भून लेंगे। 1 मिनट हो गए सारे ड्राई मसाले को भुनते हुए और सारे मसाले की अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। तो अब इसमें डालेंगे 4 टेबलस्पून के करीब बेसन और इसे लो फ्लेम पर हमें लगातार चलाते हुए 1.5 से 2 मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है।
डेढ़ से दो मिनट हो गए इसे भुनते हुए, तो आप देख सकते हैं मिर्च में बेसन की अच्छी सी कोटिंग भी हो गई है, मतलब बेसन और मसाले अच्छे से पक चुके हैं। आप चाहे तो इस टाइम थोड़ा पानी का छींटा भी मार सकते हैं ताकि बेसन और अच्छे से मिर्च में चिपक जाए। mirch ke tipore को आप लंबे समय के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं किसी एयरटाइट कंटेनर में, पर अगर आपको इसे लंबे समय के लिए रखना है तो पानी का छींटा नहीं मारे, नहीं तो ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगी। अगर आपको इसे तुरंत खाना है तो पानी का थोड़ा छींटा मार सकते हैं। मैं इसे लंबे टाइम के लिए नहीं रखने वाली, इसलिए मैंने यहाँ पानी का यूज़ किया है। कुछ सेकंड्स के बाद आप देख सकते हैं ये बनकर बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। ये recipe बहुत आसानी से और मिनटों में बन जाती है और खाने में तो ये बहुत अच्छी लगती है। तो अब तक अगर इस मिर्च की recipe को आपने ट्राई नहीं किया है तो इसे बिल्कुल बेझिझक ट्राई कीजिए। ये बहुत टेस्टी लगती है खाने में रोटी या चपाती के साथ। इसे आप चावल के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। अगर मेरी ये mirch ke tipore की recipe आपको अच्छी लगी तो इसे ट्राई ज़रूर करें और मुझे फीडबैक ज़रूर शेयर करें। आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा मुझे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, take care.